Good morning. Today is 7th of May 2018 and we are going to discuss the articles of The Hindu. सबसे पहले नजर डाल लेते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। पहला आर्टिकल यहाँ पे जीएसटी से संबंधित है। जीएसटी में देखो कुछ ना कुछ डेली होता रहता है, काफी ज्यादा घिसा पिटा टॉपिक अब जीएसटी हो चुका है। तो जीएसटी की माइन्यूट डिटेल्स के बारे में क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बहुत ही कम है, लेकिन थोड़ा-थोड़ा आपको पता होना चाहिए क्या कुछ जीएसटी के अंदर चल रहा है। मैं आपको बता देता हूं, अभी यह खबर आई थी कि 1 अप्रैल में जीएसटी के अंदर जो रेवेन्यू कलेक्शन है वो 1 लाख करोड़ को पार कर गया है। काफी अच्छी बात है। तो सभी स्टेक होल्डर्स ये उम्मीद कर रहे थे कि जीएसटी का कॉम्प्लायंस अब बढ़ा है तो सरकार जीएसटी के सिस्टम को और ज्यादा सिंप्लीफाई करे। और पिछले हफ्ते एक जीएसटी काउंसिल की मीटिंग हुई, कोशिश की गई ऐसा करने की। जीएसटी काउंसिल की मीटिंग में यह डिसाइड किया गया कि सभी व्यापारियों को एक महीने में एक ही बार रिटर्न्स फाइल करने होंगे, लेकिन यह चीज अप्लाई की जाएगी फेज वाइज मैनर में, यानी ट्रांजिशन होगा। तो आर्टिकल में यह कहा जाता है इस चीज को इंप्लीमेंट करने के लिए अगर ट्रांजिशन होगा तो और ज्यादा अनसर्टेनिटी बढ़ेगी, जो कि व्यापारियों के लिए अच्छी बात नहीं है। इसके अलावा जीएसटी काउंसिल में एक फैसला यह भी लिया गया कि जीएसटीएन, जीएसटी को इंप्लीमेंट करने के लिए जो टेक्नोलॉजिकल नेटवर्क है इसमें फिलहाल प्राइवेट सेक्टर की हिस्सेदारी है 51%, लेकिन सर अभी जीएसटी काउंसिल में यह फैसला लिया गया है कि सारी की सारी जो हिस्सेदारी जीएसटीएन में होगी वो गवर्नमेंट ही होगी 100%। ऐसा इसलिए किया गया कि डेटा को प्रोटेक्ट करना है। अगर सरकार की 100% हिस्सेदारी होगी जीएसटीएन में तो जीएसटी से जुड़े डेटा को आसानी से प्रोटेक्ट किया जाता, जा सकता है। तो आर्टिकल इस चीज को भी क्रिटिसाइज कर रहा है कि गवर्नमेंट की हिस्सेदारी बढ़ाने से कोई जरूरी नहीं कि डेटा प्रोटेक्शन अच्छे से होगी। इसके अलावा जीएसटीएन, जीएसटी की काउंसिल में एक फैसला यह भी लिया गया कि जीएसटी के अंदर डिजिटल पेमेंट्स को प्रमोट किया जाएगा। तो इन सब चीजों की सहायता से कोशिश की जा रही है कि जीएसटी की इंप्लीमेंटेशन को और ज्यादा सिंप्लीफाई किया जाए। उसके बाद नीचे ये आर्टिकल मलेशिया से संबंधित है। मलेशिया में इलेक्शंस होने वाले हैं 9 मई को, तो मलेशिया की राजनीति से संबंधित ये आर्टिकल है, हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं डिस्कस करेंगे। उसके बाद ये आर्टिकल साइमल्टेनियस इलेक्शन से संबंधित है। देखो साइमल्टेनियस इलेक्शंस को हमने काफी बार डिस्कस किया है, लेकिन इस आर्टिकल में जो पॉइंट्स हैं कुछ अलग पॉइंट्स हैं, बेसिक पॉइंट्स हैं और काफी इंपॉर्टेंट है, काफी कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर होंगे इस आर्टिकल से। तो डिटेल से इस आर्टिकल को हम डिस्कस करेंगे। नीचे ये आर्टिकल कहता है कि मिलिट्री को या फिर नेशनल सिक्योरिटी से जुड़े जो इश्यूज हैं उनको इलेक्शंस में शामिल नहीं करना चाहिए, चुनाव प्रचार पे, चुनाव प्रचार में इन इश्यूज पे फोकस नहीं करना चाहिए। तो इस आर्टिकल को भी हम डिस्कस करेंगे। यहां पे ये दोनों आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट नहीं हैं, ये कुछ कॉपीराइट से जुड़ा आर्टिकल है लेकिन एक स्पेसिफिक आर्टिकल है, स्पेसिफिक डिटेल्स हैं जो कि इंपॉर्टेंट नहीं है। और यहां पे ये आर्टिकल हर मंडे को प्रकाशित होता है। द हिंदू ने कौन से न्यूज को प्रायोरिटी दी, कौन से पेज पे, हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन नीचे ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, अफ्रीका में अफ्रीकन यूनियन के 44 देशों ने एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया है। डिस्कस करेंगे इस आर्टिकल को। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम साइमल्टेनियस इलेक्शंस के बारे में बात करेंगे, मतलब लोकसभा और सभी राज्यों की विधानसभाओं के इलेक्शंस एक साथ एक ही समय पे कंडक्ट करवाए जाएं। जीएस पेपर टू के इस टॉपिक में ये आर्टिकल कवर होगा। पिछले कुछ समय में हमारे देश में कोशिश की जा रही है कि एक ही भाषा को, एक ही लैंग्वेज को अडोप्ट किया जाए, एक ही धर्म को अपनाया जाए, एक ही कल्चर को अपनाया जाए और एक टैक्स वो तो आ भी चुका है जीएसटी की फॉर्म में। और इससे भी ज्यादा अब साइमल्टेनियस इलेक्शंस यानी एक ही पोल पे फोकस किया जा रहा है। इससे हमारे लोकतंत्र की जो फाउंडेशन है, लोकतंत्र की जो नींव है, वो कमजोर होगी। आपको याद होगा पिछले साल के अंत में गुजरात और हिमाचल प्रदेश की विधानसभाओं के लिए इलेक्शंस कंडक्ट करवाने थे, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने दोनों राज्यों के विधानसभा इलेक्शंस को एक साथ कंडक्ट नहीं करवाया। दोनों स्टेट्स के इलेक्शंस में एक मंथ का गैप था। तो देखो, दो स्टेट्स के इलेक्शंस तो इलेक्शन कमीशन एक साथ कंडक्ट करवा नहीं सका और बात हो रही है कि पूरे देश में सभी राज्यों और लोकसभा के इलेक्शंस एक साथ कंडक्ट करवाने की। ये फेडरलिज्म के भी अगेंस्ट है और डेमोक्रेसी की स्पिरिट के भी अगेंस्ट है। तर्क ये दिया जा रहा है कि इससे गुड गवर्नेंस आएगी, यानी अच्छा प्रशासन आएगा। लेकिन देखो, जिस डेमोक्रेसी में गुड गवर्नेंस लाने की बात हो रही है, अगर वो डेमोक्रेसी ही नहीं बचेगी तो फिर गुड गवर्नेंस का क्या फायदा। एक पोल पे फोकस करने में कुछ लोग ये भूल रहे हैं कि इससे डेमोक्रेसी की स्पिरिट प्रभावित होगी, डेमोक्रेसी की वैल्यूज को चोट पहुंचेगी, डेमोक्रेसी के डी को यहां पे भुलाया जा रहा है वन पोल पे फोकस करने में। थोड़ा और बेसिक्स में जाते हैं। डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र का मतलब क्या है? सिंपल डेफिनेशन सबने सुनी होगी, by the people, for the people, of the people. देखो, डेमोक्रेसी एक ऐसा सिस्टम है जिसमें जनता खुद तय करती है कौन सरकार बनाएगा, कौन रूल करेगा। फॉर एग्जाम्पल 2014 में बीजेपी की दो सौ बयासी सीट्स आई, यानी जनता ने तय किया कि बीजेपी सरकार बनाएगी। उसी प्रकार से पंजाब में इलेक्शंस हुए पिछले साल, जनता ने तय किया कि कांग्रेस सरकार बनाएगी। दिल्ली में इलेक्शंस कंडक्ट हुए, आम आदमी पार्टी की सरकार बनाई जनता ने। और देखो, जनता की ये चॉइस परमानेंट नहीं है, जनता समय समय पे अपनी इस चॉइस को बदल भी सकती है। कैसे? इलेक्शंस की सहायता से। 2009 में जनता ने चुना था कि यूपीए की गवर्नमेंट बनेगी फिर से सेंट्रल गवर्नमेंट में। पांच साल बाद जनता ने अपनी चॉइस चेंज कर दी। 2014 में बीजेपी की सरकार बनी, यानी एनडीए की गवर्नमेंट बनी, और 2019 में जनता फिर से चुनाव करेगी अपनी मर्जी से कौन सेंट्रल गवर्नमेंट चलाएगा। तो जनता समय समय पे अपनी चॉइस को चेंज कर सकती है, किसके माध्यम से? इलेक्शंस के माध्यम से। और देखो, डेमोक्रेसी में क्या होता है, पीसफुल ट्रांसफर ऑफ पावर होता है। 2009 में जब यूपीए हार गया था तो उन्होंने छोड़ दी सत्ता और बीजेपी ने सत्ता संभाली। उसी प्रकार से 2019 में अगर हारती है बीजेपी तो बीजेपी को सत्ता छोड़नी पड़ेगी। शांतिपूर्वक ढंग से जो पार्टी हारती है वो सत्ता को छोड़ देती है, लेकिन अथॉरिटेरियन रेजीम में ऐसा नहीं होता।
आप मुझे एक बात बताइए, नॉर्थ कोरिया में आपको पता है डेमोक्रेसी नहीं है, वहाँ पे क्या जनता ये तय करती है कि कौन नॉर्थ कोरिया को चलाएगा? नहीं, जनता वहाँ पे कुछ तय नहीं करती, वहाँ पे एक ऑथोरिटेरियन रेजीम है। उसी प्रकार से मिडिल ईस्ट के कई कंट्रीज में ऑथोरिटेरियन रेजीम है, जनता खुद से तय नहीं करती और पीसफुल ट्रांसफर ऑफ पावर नहीं होता। पिछले काफी समय से एक ही पर्सन, एक ही परिवार का रूल है। अब देखो, डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र में आमतौर पे जो सरकारें हैं वो जनता की भलाई के लिए ही काम करती हैं। क्यों? क्योंकि फ्रीक्वेंट इलेक्शंस होते हैं, उनको पता है फिर से चुनाव होंगे, फिर से इलेक्शंस कंडक्ट होंगे। अगर हमने जनता की भलाई के लिए काम नहीं किया है तो जनता हमें वोट नहीं देगी, फिर से हमारी सरकार नहीं बनेगी। तो डेमोक्रेसी में कोशिश यही होती है सरकारों की कि जनता की भलाई के लिए काम किया जाए। अगर नहीं भी किया जाए तो कम से कम ऐसे दावे किए जाएँ, एडवर्टाइजमेंट के माध्यम से ऐसा परसेप्शन क्रिएट किया जाए कि हमने जनता की भलाई के लिए काम किया है। अब आप मुझे एक बात बताइए कि वो देश जिनकी हमने बात की थी, नॉर्थ कोरिया या फिर मिडिल ईस्ट के कई कंट्रीज जहां पे अथॉरिटेरियन रेजीम है, अगर वो देश भी दावा करे कि देखो जनता की भलाई के लिए तो हमने भी काम किया है, तो डेमोक्रेसी क्यों चाहिए आपको, तो क्या जनता इस बात से संतुष्ट होगी? नहीं, जनता इस बात से संतुष्ट नहीं होगी। मैं आपको एग्जांपल देना चाहता हूं क्यों। देखो, आजादी से पहले अंग्रेज भी बड़े-बड़े दावे करते थे। हम कहते थे कि देखो आपने हमारा खून चूस लिया है, हमारे सारे रिसोर्सेज को एक्सप्लोइट कर लिया है आपने, ऐसा दावा करते थे हमारे फ्रीडम फाइटर्स, हमारे लीडर्स उस समय। तो अंग्रेज ये कहते थे कि देखो हम तो आपके देश में विकास लेके आ रहे हैं, डेवलपमेंट लेके आ रहे हैं, वो रेलवेज की बात करते थे। तो हमारे फ्रीडम फाइटर्स एक जवाब देते थे कि देखो आप रेलवे ला रहे हो, इसका मतलब यह है कि आप किसी दूसरे की दुल्हन को सजा रहे हो, आप सिर्फ हमें पूरे अधिकार दे दीजिए कि हमारे देश को कैसे चलाना है और यहाँ से चले जाइए। ऐसा क्यों था? ऐसा इसलिए था कि देखो कॉमन गुड से ज्यादा मैटर यह करता है कि चीजों को चलाने में आपका अधिकार है या नहीं है, सरकार में भागीदारी है या नहीं है। इसीलिए डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र बहुत ज्यादा जरूरी है। इस पूरी कन्वर्सेशन से जो एसेंस निकलता है वो यही निकलता है कि देखो जो तर्क दिए जा रहे हैं कि साइमल्टेनियस पोल्स आएँगे तो इससे गुड गवर्नेंस आएगी, गुड गवर्नेंस से ज्यादा इंपॉर्टेंट है डेमोक्रेसी, लोकतंत्र। अगर लोकतंत्र ही नहीं बचेगा तो फिर गुड गवर्नेंस का क्या फायदा। आगे एक पॉइंट ये दिया जाता है कि देखो डेमोक्रेसी में लगातार कन्वर्सेशन होती है रूलर्स के बीच में और उन लोगों के बीच में जिनको रूल किया जा रहा है। और ये कन्वर्सेशन कैसे होती है? इलेक्शंस की सहायता से। वैसे इलेक्शंस के अलावा भी सिविल सोसाइटी के लोग आपको पता है कि बीच-बीच में आंदोलन करते रहते हैं, वो सरकार को बताते रहते हैं कि जनता क्या चाहती है। तो एक तरीका ये भी है कि जो प्रोटेस्ट होते हैं, डिमॉन्स्ट्रेशन होते हैं समय-समय पे, लेकिन जो आम जनता है वो तो कन्वर्सेशन रूलर्स के साथ इलेक्शंस की सहायता से ही करती है। जब इलेक्शंस होते हैं तो पॉलिटिकल पार्टीज पे दबाव बनाया जाता है कि आप इन पर्सन्स को टिकट दीजिए, और पॉलिटिकल पार्टीज भी उन्हीं पर्सन्स को टिकट देती हैं जिनका, जिनको समर्थन हासिल होता है जनता का, और इलेक्शंस की सहायता से जनता भी अकाउंटेबल बनाती है, जवाबदेही तय करती है रूलर्स की। इसलिए भी इलेक्शंस बहुत ज्यादा जरूरी है लोकतंत्र में और डेमोक्रेसी में। अगला पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है। देखो, डायरेक्ट डेमोक्रेसी का क्या मतलब होता है? सीधा लोकतंत्र। डायरेक्ट डेमोक्रेसी का मतलब यह होता है, मान लीजिए एक गाँव है, गाँव की पॉपुलेशन है सौ, तो सौ लोग जो भी इस गाँव में रहते हैं उनकी एक सभा होगी और सभा में सभी डिसीजंस लिए जाएँगे कि गाँव को कैसे चलाना है, गाँव की गवर्नेंस कैसे होनी चाहिए। लेकिन देखो, पूरे देश को कैसे चलाना है ये डायरेक्ट डेमोक्रेसी से पॉसिबल नहीं है। क्या 125 करोड़ लोग एक साथ जुट सकते हैं? 125 करोड़ लोगों की सभा नहीं हो सकती। इसी वजह से रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी जरूरी है आज के समय में, क्योंकि पॉपुलेशन बहुत ज्यादा हो चुकी है। तो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी में क्या होता है, पूरे देश की पॉपुलेशन को कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड किया गया है एरिया के आधार पे। फॉर एग्जाम्पल, हमारे देश में अभी 545 लोकसभा की सीट्स हैं और हर एक लोकसभा की सीट में अंदाजे के तौर पे 20 से 25 लाख लोग रहते हैं। तो ये 20 से 25 लाख लोग एक रिप्रेजेंटेटिव भेजेंगे। तो इसी प्रकार से पूरे देश से 545 रिप्रेजेंटेटिव्स आएँगे। ये रिप्रेजेंटेटिव्स पूरे देश की पॉपुलेशन की तरफ से आएँगे और जिसके पास 545 में से आधे से ज्यादा रिप्रेजेंटेटिव्स का समर्थन होगा, आधे से ज्यादा सांसदों का समर्थन होगा, वो सरकार बनाएगा। यानी बीजेपी के पास अभी दो सौ बहत्तर से ज्यादा सांसदों का समर्थन है। अब ध्यान दीजिएगा, देखो जो भी पार्टी सरकार बनाती है वो सिर्फ उन कंस्टिट्यूएंसीज पे, उन एरियाज पे ध्यान नहीं देती जिन, जिन रिप्रेजेंटेटिव्स का समर्थन उनके पास है, वो पूरे भारत पे सभी रिप्रेजेंटेटिव्स की कॉन्स्टिट्यूएंसीज पे ध्यान देती हैं। ऐसा नहीं कि हिसार से, सिरसा से या फिर रोहतक से बीजेपी का सांसद नहीं है तो हिसार, रोहतक, सिरसा का विकास सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं करवाएगी या फिर स्टेट गवर्नमेंट नहीं करवाएगी, ऐसा नहीं होता। एक बार कोई भी जीते कोई भी हारे, बाद में विकास करवाना है पूरे भारत का, या फिर अगर स्टेट में रिप्रेजेंटेटिव्स ने मिलकर कोई सरकार बनाई है तो पूरे स्टेट का विकास करवाना है। तो होता क्या है, अगर गवर्नमेंट ऐसा नहीं करती है तो दो साल बाद, तीन साल बाद या चार साल बाद अपोजिशन लेजिस्लेचर्स में, फॉर एग्जांपल लोकसभा में या फिर विभिन्न राज्यों की विधानसभाओं में रिप्रेजेंटेटिव्स का समर्थन अपने पक्ष में करके सरकार को गिरा भी सकती है नो कॉन्फिडेंस मोशन प्रेजेंट करके। नो कॉन्फिडेंस मोशन प्रेजेंट करने के बाद अपोजिशन के पास मौका होता है, अगर उनके पास नंबर्स है तो खुद से सरकार बनाई जाए, अगर अपोजिशन के पास नंबर्स नहीं है तो सरकार गिर जाएगी और किसी पॉलिटिकल पार्टी के पास नंबर्स नहीं है, इसलिए फिर से इलेक्शंस कंडक्ट होंगे। लेकिन यह चीज पॉसिबल नहीं होगी अगर साइमल्टेनियस इलेक्शंस कंडक्ट होते हैं तो। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, अगर देखो साइमल्टेनियस इलेक्शंस कंडक्ट होते हैं तो, तो पांच साल बाद इलेक्शंस कंडक्ट होंगे ना, अगर किसी स्टेट में कोई सरकार समर्थन खो भी देती है, आधे से ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव्स का समर्थन हासिल नहीं है सरकार को, फिर भी वहां पर इलेक्शंस कंडक्ट नहीं होंगे। पांच साल बाद ही जब सभी राज्यों के इलेक्शंस कंडक्ट होंगे, जब सेंट्रल गवर्नमेंट के इलेक्शंस कंडक्ट होंगे, तभी उस राज्य के इलेक्शंस कंडक्ट होंगे। तो ये साइमल्टेनियस इलेक्शंस का एक बड़ा नुकसान है जो कि डेमोक्रेसी की वैल्यू के अगेंस्ट में है। लास्ट में डेमोक्रेसी की दो प्री कंडीशंस के बारे में बात की जाती है। देखो, अगर फ्रीक्वेंट इलेक्शंस कंडक्ट होते हैं, बार-बार चुनाव कंडक्ट होते हैं, तो इससे सिटीजन्स को जानने का मौका मिलता है रीजन के बारे में, लोकल इश्यूज के बारे में, ग्लोबल इश्यूज के बारे में, और उनका नॉलेज लेवल बढ़ता है, उनका इंटेलेक्चुअल लेवल डेवलप होता है। अगर पांच साल में सिर्फ एक बार इलेक्शंस कंडक्ट होंगे तो ऐसा नहीं होगा, सिटीजन्स को सभी इश्यूज के बारे में जानने का मौका नहीं मिलेगा। तो ये पहली प्री कंडीशन है। उसके बाद दूसरी प्री कंडीशन, देखो इलेक्टोरल डेमोक्रेसी में जो कोर है वो तो सिटीजनशिप है। फ्रीक्वेंट इलेक्शंस कंडक्ट होते हैं तो सिटीजन्स को यूं लगता है कि हाँ, हम पार्टिसिपेट कर रहे हैं पूरे सिस्टम में, उनको ओनरशिप महसूस होती है। लेकिन अगर फ्रीक्वेंट इलेक्शंस कंडक्ट नहीं होते तो पांच साल में सिर्फ एक बार सिटीजन्स को यह लगता है कि वो सिस्टम का पार्ट हैं और चीजें उन्हीं के अनुसार चल रही हैं। तो इसीलिए अगर फ्रीक्वेंट इलेक्शंस कंडक्ट होते हैं तो वो अच्छी बात है। कंक्लूजन में सेम बात को दोहराया जाता है कि लोकतंत्र देखो एक संवाद है, एक कन्वर्सेशन है रूलर्स के बीच में और उन लोगों के बीच में जिन पे रूल किया जा रहा है। अगर फ्रीक्वेंट इलेक्शंस कंडक्ट होते हैं तो रिप्रेजेंटेटिव्स पे प्रेशर रहता है कि उनको डिलीवर करना है। अगर फ्रीक्वेंट इलेक्शंस कंडक्ट नहीं होंगे तो वो भूल जाएंगे, वो अपनी कंस्टिट्यूएंसी में सिर्फ पांच साल बाद दिखेंगे। इसलिए साइमल्टेनियस इलेक्शंस हमारी डेमोक्रेसी के लिए, हमारे लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं है। तो ये पूरा आर्टिकल था साइमल्टेनियस इलेक्शंस के बारे में। चलते हैं आगे। अगला आर्टिकल अफ्रीका में हुए फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के बारे में है। जीएस पेपर टू के इस टॉपिक में ये आर्टिकल कवर होगा। क्या कंटेस्ट है? मार्च में अफ्रीका में एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन हुआ जिसका नाम है African continental free trade area. African union के मेंबर्स हैं फिलहाल 55 कंट्रीज। 55 कंट्रीज में से 44 कंट्रीज ने यानी 44 कंट्रीज ने इस एग्रीमेंट को साइन किया। इस एग्रीमेंट के साइन होने के बाद ये 44 कंट्रीज, 44 कंट्रीज एक सिंगल मार्केट बनाएंगे गुड्स के लिए और सर्विसेज के लिए भी। यानी एक देश से इन 44 देशों में एक देश से दूसरे देश में पर्सन्स का जाना आसान हो जाएगा, इवन इन्वेस्टमेंट भी आसान हो जाएगी। तो इवेंचुअली ये 44 देश मिलके कस्टम यूनियन बनाएंगे। कस्टम यूनियन में क्या होता है, सेम कॉमन एक्सटर्नल टैरिफ होता है। मैं आपको एग्जांपल की सहायता से बताता हूं। मान लीजिए ये 44 देश मिलकर कस्टम यूनियन बनाते हैं, तो उसके बाद 44 में से कोई भी देश अमेरिका से कोई चीज इंपोर्ट करेगा तो मान लेते हैं इंपोर्ट ड्यूटी लगेगी पांच परसेंट, तो चौवालीस के चौवालीस देशों में इंपोर्ट ड्यूटी अमेरिका से कोई माल इंपोर्ट करने पे लगेगी पांच परसेंट। ऐसा नहीं कि चौवालीस में से एक देश में तो अगर अमेरिका से सेम प्रोडक्ट को अगर इंपोर्ट किया जा रहा है तो इंपोर्ट ड्यूटी लग रही है पंद्रह परसेंट, लेकिन किसी दूसरे देश में अगर अमेरिका से कोई चीज इंपोर्ट की जा रही है तो इंपोर्ट ड्यूटी लग रही है दस परसेंट। ऐसा नहीं, अगर कस्टम यूनियन बन गई है तो सभी देशों में एक ही एक्सटर्नल टैरिफ होगा। मतलब सेम चीज को अगर अमेरिका से इंपोर्ट किया जाएगा तो सेम ही इंपोर्ट ड्यूटी लगेगी। यह मतलब है कस्टम यूनियन का। 2011 में intra regional trade African countries में था सिर्फ आठ परसेंट, लेकिन अब intra regional trade African countries में बढ़ गया है पंद्रह परसेंट, यानी अफ्रीका के कंट्रीज में आपस में जो ट्रेड होता है वो अब पंद्रह परसेंट ट्रेड होता है। 2011 में ये ट्रेड सिर्फ आठ परसेंट होता था। तो ये अफ्रीका के लिए एक अच्छी बात है। कई सारी जो अफ्रीका की इकोनॉमीज हैं वो काफी तेजी से आगे बढ़ रही हैं। इवन वर्ल्ड की फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमीज की कैटेगरी में आती हैं अफ्रीका की कई देशों की इकोनॉमीज। तो धीरे धीरे और भी ज्यादा ट्रेड इंटीग्रेशन होगा अफ्रीका के कंट्रीज में आपस में। लेकिन देखो कुछ चैलेंजेस भी हैं। आपको पता है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन हुआ है तो कुछ देशों को इससे नुकसान भी होगा शुरुआती स्टेज में। इवेंचुअली सबको फायदा होगा, लेकिन शुरुआती फेज में कई कंट्रीज को नुकसान भी हो सकता है। तो उस देश के अंदर एक प्रेशर क्रिएट होगा उस देश की सरकार पे कि इस फ्री ट्रेड एग्रीमेंट से बाहर निकला जाए, या फिर अभी रेटिफाई नहीं किया है तो उसको रेटिफाई ना किया जाए। इसके बाद एक इश्यू ये भी है कि देखो कई देश ये कोशिश करेंगे कि जिन प्रोडक्ट्स के मामलों में उनके पास एडवांटेज है उस एडवांटेज को बरकरार रखा जाए, यानी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में उस प्रोडक्ट को शामिल ना किया जाए ताकि उस प्रोडक्ट से उस देश को फायदा होता रहे। तो इस चीज पे भी विवाद हो सकता है। उसके बाद बात की जाती है नॉन टैरिफ बैरियर्स की। चलो ये बात अच्छी है कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन हुआ, टैरिफ्स को कम किया जाएगा, लेकिन नॉन टैरिफ बैरियर तो फिर भी रहेगा ना। अफ्रीका के देशों का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इतना ज्यादा डेवलप नहीं है, तो आपस में व्यापार करने में बहुत सारे चैलेंजेस आएंगे। तो आवश्यकता है इन्वेस्टमेंट करने की, कोई एक ऐसा देश इन्वेस्ट करे अफ्रीका के कंट्रीज में और वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट किया जा सके। देखो यूएसए तो अब इंटरेस्टेड है नहीं अफ्रीका में इन्वेस्ट करने में। ट्रंप बार बार अमेरिका फर्स्ट की बात करते हैं और ट्रंप की पॉलिसी यह है कि दूसरे देशों में इंटरवेंशन कम से कम किया जाए। चाइना धीरे धीरे यूएसए का स्थान ले रहा है और चाइना ने अपनी इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया है अफ्रीका के कुछ देशों में, लेकिन चाइना को और भी ज्यादा इन्वेस्ट करना होगा अगर चाइना यूएसए का स्थान लेना चाहता है तो। उसके बाद लास्ट में एक बात यह बोली जाती है कि देखो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन होने के बाद 90 परसेंट जो गुड्स हैं उन पे इंपोर्ट ड्यूटी को खत्म किया जाएगा। तो इंटरनल ट्रेड यानी अफ्रीका के कंट्रीज में आपस में जो ट्रेड होता है वो 50 परसेंट तक बढ़ जाएगा। और देखो अभी ज्यादातर जो एक्सपोर्ट होता है अफ्रीका के कंट्रीज से primary products, raw material, agriculture के जो रॉ मटेरियल्स होते हैं, इस तरह का एक्सपोर्ट ज्यादा होता है। और इस ट्रेड एग्रीमेंट के साइन होने के बाद जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स हैं उनका एक्सपोर्ट भी बहुत ज्यादा बढ़ेगा। फॉर एग्जाम्पल देखो, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन हुआ है अफ्रीका के 44 कंट्रीज में। अगर अफ्रीका को कोई एक कंट्री अभी चाइना से या फिर किसी दूसरे साउथ ईस्ट एशियन कंट्री से कोई चीज इंपोर्ट कर रहा है, लेकिन अफ्रीका का दूसरा देश कहेगा क्योंकि देखो अब तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन हो गया है, हम भी वही चीज बनाते हैं और अब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन होने के बाद हम आपको ये चीज सस्ती प्रोवाइड कर सकते हैं, तो बजाय इसके कि आप इस चीज को इंपोर्ट करो चाइना से या फिर किसी दूसरे साउथ ईस्ट एशिया के कंट्री से, हम ये चीज आपको प्रोवाइड कर देंगे। यानी इंडस्ट्री के जो प्रोडक्ट्स हैं उनका एक्सपोर्ट भी बढ़ेगा इस फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के साइन होने के बाद। तो ये पूरा आर्टिकल था अफ्रीका के फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के बारे में। चलते हैं आगे। अगले आर्टिकल में एक या दो बातें इंपॉर्टेंट हैं। राइटर कहते हैं कि इलेक्शंस में कैंपेनिंग के दौरान, प्रचार के दौरान मिलिट्री से जुड़े जो इश्यूज हैं या फिर नेशनल सिक्योरिटी से जुड़े जो इश्यूज हैं उनको शामिल नहीं किया जाना चाहिए, उन पे फोकस नहीं किया जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि देखो पॉलिटिकल पार्टीज को हो सकता है कि इन इश्यूज की सहायता से कुछ चंद वोट मिल जाएं। इलेक्शंस तो आते जाते रहते हैं, लेकिन प्रचार के दौरान इन इश्यूज को अगर शामिल किया जाता है तो इससे मिलिट्री जैसे इंस्टीट्यूशंस को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचता है, नेशनल सिक्योरिटी बहुत ज्यादा प्रभावित होती है। अभी कंटेस्ट क्या है? कंटेस्ट ये है, कर्नाटक में आपको पता है चुनाव प्रचार चल रहा है, 12 मई को वहां पे इलेक्शंस होने हैं। तो चुनाव प्रचार के दौरान प्रधानमंत्री ने कहा कि 1948 में जब कश्मीर का युद्ध हुआ था तो उस समय जनरल थिमैया ने काफी अहम भूमिका निभाई थी, लेकिन कांग्रेस ने सम्मान नहीं दिया जनरल थिमैया को। उसके बाद प्रधानमंत्री ने एक बात यह भी बोली कि उन्नीस सौ बासठ में भी जनरल करियप्पा को सम्मान नहीं दिया कांग्रेस पार्टी ने। ये फैक्ट्स कुछ इनकरेक्ट भी हैं, क्योंकि देखो जब 1948 में कश्मीर के लिए लड़ाई हुई थी इंडिया और पाकिस्तान में, तो उस समय टू स्टार जनरल थे जनरल थिमैया, उसमें ब्रिटिश चीफ थे और जनरल थिमैया सिर्फ टू स्टार जनरल थे। और जनरल करियप्पा तो उन्नीस सौ तिरपन में 1953 में ही रिटायर हो गए थे, तो उनका चाइना वार से कुछ लेना देना नहीं है। तो कुल मिला के एसेंस यही निकलता है कि मिलिट्री को पॉलिटिक्स में शामिल नहीं करना चाहिए, इससे मिलिट्री एज ए इंस्टीट्यूशन काफी ज्यादा प्रभावित होता है। जैसे एक एग्जांपल ये भी दिया जाता है, जब 1975 में इमरजेंसी लगी थी उस समय इंदिरा गांधी ने पूरी कोशिश की थी कि उस समय जो आर्मी चीफ थे उनको प्रेशराइज किया जाए, लेकिन उस समय के आर्मी चीफ ने इमरजेंसी की कंट्रोवर्सी में शामिल होने से इनकार कर दिया था।
तो यानी मतलब यही निकलता है कि मिलिट्री को अलग रखना चाहिए पॉलिटिक्स से। अगर मिलिट्री पॉलिटिक्स में शामिल हो जाती है तो फिर पाकिस्तान, बांग्लादेश जैसे हालात भी हमारे देश में पैदा हो सकते हैं। आपको पता है कि पाकिस्तान में काफ़ी बार कू हुआ है और बांग्लादेश में भी काफ़ी बार मिलिट्री ने सत्ता को हथियाया है। तो हमारे देश के लोकतंत्र की खूबी यही है कि मिलिट्री पॉलिटिक्स से अलग है और इसको अलग ही रखना चाहिए। तो ये पूरा आर्टिकल था। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। शुरुआत से देख लेते हैं आज हमने क्या-क्या डिस्कस किया। सबसे पहले हमने डिटेल से जाना कि साइमल्टेनियस इलेक्शन से लोकतंत्र किस प्रकार से प्रभावित होगा, लोकतंत्र की स्पिरिट, लोकतंत्र की वैल्यूज किस प्रकार से प्रभावित होंगी। काफी डिटेल से हमने ये आर्टिकल डिस्कस किया। उसके बाद African continental free trade area के बारे में हमने डिस्कस किया, अफ्रीका को किस प्रकार से फायदा होगा इस फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की सहायता से। और सबसे लास्ट में हमने डिस्कस किया कि मिलिट्री को अलग रखना जरूरी है पॉलिटिक्स से, ये ये हमारे देश के लोकतंत्र के लिए बहुत ही ज्यादा अहम है। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.